आज हम चिलर के पंपों के बारे में समझेंगे ये चिलर का सेकंडरी पंप बोलते हैं इसको सेकंडरी पंप कितने हैं यहाँ पर दो दिखाई दे रहा है आपको ये दोनों पंप क्या करते हैं ये दोनों पंपों का काम क्या है आराम से ये लोग पानी चिलर से लेते हैं चिल सब्सक्राइब के एब आपरेटर में से लेकर यह पूरी फिल्ड में पानी पहुचाएंगे आपकी में जो भी फिल्ड होगी आपकी होटल मॉल फैक्टरी जहां भी आपको चलिंग की जरुवत पढ़ती होगी यह वाहं पहुचाएंगे यह पानी का साइकल चलता रहता है च इसे बोलते हैं सेकंडरी पंप पहले यही होता है सबसे पहले दूसरा आगया यह प्राइमरी पंप का क्या काम है प्राइमरी पंप पानी सिर्फ प्लांट प्लांट के अंदर गुमाता है प्लांट के सिर्फ अंदर अंदर पानी गुमाएगा यह एब ऑपरेटर के अंदर सिर्फ अंदर अंदर का सिर्फ फील्ड में नहीं जाएगा फिर उसके बाद क्या होता है यह घुमाने के बाद इसकी बाद आती है बारी किस पंप की कंडेंसर पंप की कंडेंसर पंप क्या करता है टावर से पानी लेके यह टावर से पानी लेते हुए यह वाला उपर से पान मारी गरम होंके कहां चला जाएगा आप दो बारा लिफ्ट होके सीदा चला जाएगा कुमें टावर ay produkt यह कर दोबार ठर्ड़ा होने लिए चला गया जो प्लांटके कंडेंसर में से निकलके बाहर आ तब वो वाला इस कंडेंसर पंप का इतना ही काम होता है यह सिर्फ प्लांट का पानी कंडेंसर से घुमागे कुलिंग टावर में और कुलिंग टावर से घुमागे कंडेंसर अब इसमें condenser pump का temperature दिखा रहा होगा, कितना आ रहा है इस time पर, temperature दिखाई देंगे, आपको ध्यान से देखना, screen पर, यह पहला दिखा रहा है, 38 degree temperature आ रहा है, tower से, और 33 degree temperature देखो, बापिस जा रहा है, plant से गरम होगे पानी जा रहा है, यह condenser pump का काम है, और यह secondary pump का आपको दिखाई दे रहा होगा, ऊपर दिखाई दे रहा होगा, secondary pump का कितना आ रहा है, आ कितना रहा है, plant में आ रहा है, 15 degree का temperature, दिखाई दे रहा है, आप return, ठंडे पानी का 15 degree,